स्वागत है किसान भाइयों। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे लेमन ग्रास के विषय में कि लेमन ग्रास का खेती करके हम कितना मुनाफा कमा सकते हैं और कैसे लेमन ग्रास की खेती को हम लोग शुरू करें और कैसे हम लोग इसका marketing करते हैं और कहाँ पे इसका आ, marketing होगा, इसका बाई प्रोडक्ट क्या क्या होता है और इसका यूज क्या है, हम लोग खेती करने के बाद इसको क्या क्या बनाते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में अभी जानेंगे कि लेमन ग्रास की खेती सबसे पहले हम लोग शुरू कैसे करें और कितना मुनाफा होता है, कितना लागत आता है। तो लेट नहीं करते हुए चलिए हम लोग शुरू करते हैं।
बन जइबू केहू के मोहताज बाकी माई तू हमरे रहबू। क्या समझा क्या समझा? तुम ससुराल में।
तो सबसे पहले जब हम लोग खेती की तैयारी से शुरू करते हैं तो लेमन की खेती करते वक्त हम लोग को अच्छे से जुताई करना पड़ता है खेतों का। और उसके बाद जैसे हम लोग जो खाद डालते हैं तो लेमन ग्रास की खेती में जो हमारा यूरिया, डीएपी वगैरह नहीं लगता है, इसमें ज़्यादातर यूज किया जाता है गोबर खाद, जैविक तरीके से खेती किया जाता है। तो ये काफ़ी आसान होता है। और जैसे आ, हमारा ये खेत का जुताई हो गया, उसके बाद हम आ, बे, बेड बनाते हैं, क्योंकि बेड बनाइएगा तो irrigation में आपका काफ़ी अच्छा ग्रोथ होता है, irrigation के माध्यम से अच्छा तरीके से हो जाता है, तो इसलिए हम लोग बेड पे करते हैं। और जैसे हम लोग बात करें बेड का, तो बेड जो हमारा होना चाहिए, लाइन से लाइन की दूरी जो होना चाहिए ढाई फीट होना चाहिए लेमन ग्रास की खेती के लिए। और जो हमारा पौधा, जैसे कि बात करें हम लोग लेमन ग्रास का, तो इसमें बहुत सारा वैरायटी होता है जो बीजों के द्वारा और इसका जो सकर्स होता है, जैसे आप लोग देख पा रहे हैं, ये सकर्स है इसका, ये तो होता क्या है, इसको आप लोग उखाड़ने के बाद इसके सकर्स को लगाया जाता है फिर से। तो सकर्स के माध्यम से भी इसको लगा सकते हैं, जैसे वैरायटी के ऊपर ही डिपेंड करेगा। तो बहुत सारा ऐसा वैरायटी है जो बीज के द्वारा और सकर्स के द्वारा लगाया जाता है। तो अगर हम लोग सकर्स के माध्यम से लगाते हैं तो जो हमारा दूरी होना चाहिए वो ऑलमोस्ट जो पौधा से पौधा की दूरी होना चाहिए, जो हमारा सकर्स है वो डेढ़ फीट होना चाहिए। और जो बेड का दूरी होना चाहिए, बेड से बेड, वो ढाई फीट होना चाहिए, जो कि काफ़ी अच्छा होता है ग्रोथ के लिए। अगर हम लोग लेमन ग्रास के यूजेज का बात करें तो इसका जो यूज होता है तो सबसे ज़्यादा यूजेज इसको देखा जाता है जो हर्बल कंपनियां होती हैं, वहाँ पे काफ़ी डिमांड होता है इसका, लेमन ग्रास का। और इसका जो बाई प्रोडक्ट बनता है वो देखा जाता है काफ़ी इत्र में यूज होता है और इसका सबसे ज़्यादा यूजेज जो है वो तेल बनता है। तो किसान भाई इसकी खेती करके काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। और जो जैसे बात करें हम लोग, ये हमारा पौधा है अभी छः महीने का और छः महीना में आप लोग इसको दो बार कटिंग कर सकते हैं। ये कटिंग के बाद फिर से ग्रो हुआ है। तो साल में कम से कम आप चार से पाँच बार इसका कटिंग निकाल सकते हैं लेमन ग्रास का। और हम लोग बात करें इसका तो तेल काफ़ी ज़्यादा इसको बनाया जाता है और काफ़ी मात्रा में इसका तेल ही बिकता है। और तेल काफ़ी महंगा इसका बिकता है, जो पंद्रह से अठारह लीटर प्रति लीटर बिकता है। अगर हम बात करें जैसे एक एकड़ में, तो एक एकड़ में हमारा जो एक कटी कटाई होता है खेत का, पत्तियों का, तो ऑलमोस्ट पंद्रह से अठारह लीटर तेल निकल जाता है एक कटिंग में, अगर प्रोसेसिंग के माध्यम से हम लोग करते हैं तब। प्रोसेसिंग के बाद अगर हम लोग बात करें तो प्रोसेसिंग के ऊपर हम लोग एक नया वीडियो लेके आएंगे जिसमें इसको कैसे बनाया जाता है, कौन-कौन मशीनरी का यूज किया जाता है, उसके विषय में हम लोग जानेंगे, एक बड़े वीडियो में हम लोग लाएंगे। और इसका यूजेज अगर बात करें तो जो चाय बनता है ग्रीन टी, उसमें भी काफ़ी यूज होता है। और इसको कैस किस मिट्टी में उगाना चाहिए, तो ऐसे ये तो देखा जाए तो एक घास की प्रजाति है लेमन ग्रास, तो इसको किसी भी टाइप की मिट्टी में आप लोग लगा सकते हैं, रेतीली मिट्टी हो या लाल मिट्टी हो या नदी के किनारे वाली मिट्टी हो, किसी भी टाइप की मिट्टी में इसको उगाया जा सकता है। आज के समय में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसका खेती किया जा रहा है किसानों के द्वारा और काफ़ी अच्छे फ़ायदा भी कमा रहे हैं किसान भाई। अगर हम लोग बात करें तो इसका पत्तियों के अलावा कंद भी बिकता है। जैसे हम लोग, जैसे ये पौधा आप लोग देख रहे हैं, तो ये जो कंद है तो ये कंद भी बिकता है और जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं कंद का भी डिमांड करती हैं। तो आप लोग इसका marketing देख सकते हैं अपने लोकल मार्केट में। आ, नहीं तो आ, एक हम लोग बड़े वीडियो में चर्चा करेंगे, नए वीडियो में, आ, जिसमें हम लोग जानेंगे कि इसका marketing कहाँ किया जाए और आ, कैसे किया जाए, क्योंकि ये लंबा वीडियो हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोग अभी आ, इसको इस, यहीं पे स्टॉप करते हैं। और किसी भी विषय में आप लोगों को जानना हो लेमन ग्रास की खेती के विषय में, तो आप लोग कमेंट के माध्यम से जान सकते हैं। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद।